Hello friends, today we are discussing about BRICS. BRICS यानी Brazil, Russia, India, China and South Africa, दुनिया की पाँच उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का समूह। ब्रिक जो टर्म है, ब्रिक, इसका सबसे पहले यूज जो है वो जिम ओ नील ने किया था। और ये कब किया था उन्होंने? 2001 में इस टर्म को बनाया था। इसके बाद 2006 में इन चारों देशों के जो फॉरेन मिनिस्टर थे उन्होंने मिलकर के ये तय किया कि वो साल में बैठक करेंगे और अपने मुद्दे डिस्कस करेंगे और साथ विकास को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करेंगे। और इसी के बाद मई 2008 में रूस में बैठक हुई और इस और तब से एक फैसला लिया गया कि सालाना शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा और पहला BRICS शिखर सम्मेलन जो हुआ वो हुआ 2009 में और ये हुआ था रूस में। तब यहाँ सिर्फ चार ही देश थे, यानी ब्राजील, रशिया, इंडिया और चाइना। 2010 में इसका पांचवा पार्टनर यानी साउथ अफ्रीका भी जुड़ गया और ब्रिक जो है वो BRICS बन गया। इसके बाद हर साल इसके सालाना शिखर सम्मेलन होते हैं और एक घोषणा पत्र जारी होता है जिसमें कई नई चीज़ें स्थापित की जाती हैं। आतंकवाद जैसे मुद्दे भी उठाए जाते हैं, आपसी सहयोग, व्यापार को आसान बनाना और भी बहुत सारी चीज़ें की जाती हैं। हर साल इसके अध्यक्षता जो है वो इसके एक सदस्य देश के पास चली जाती है। भारत के पास इसकी अध्यक्षता पहले 2012 में थी, फिर 2016 में और अब 2021 में होगी। और 2020 में जो था इसका पिछला जो बारहवां शिखर सम्मेलन था वो 2022 में रूस की अध्यक्षता में वर्चुअली हुआ था, यानी क्योंकि कोरोना महामारी की वजह से इस बार 2020 का वर्चुअली हुआ था और अब 2021 का भारत की अध्यक्षता में होना है। इसके अलावा 2012 में जब भारत में समिट हुई थी तब पहली बार न्यू डेवलपमेंट बैंक का विचार आया था। न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है वो BRICS देशों की एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। इस बैंक की खासियत की बात करें तो 15 जुलाई 2014 को ब्राज़ील में शिखर सम्मेलन हुआ था और जिसमें के बाद एक डॉक्यूमेंट साइन कर लिया गया था। एक BRICS बनाया जाएगा बैंक, BRICS बैंक बोलते हैं इसे, जिसमें 50 बिलियन डॉलर का फंड होगा और इसमें पाँचों देश जो हैं वो इक्वली कंट्रीब्यूट करेंगे। इसके अलावा 100 बिलियन डॉलर का एक कंटीजेंट रिजर्व अरेंजमेंट यानी सी आर ए भी बनाया जाएगा। ये इसमें क्या है, इकतालीस जो बिलियन डॉलर है वो चाइना देगा और इंडिया, रशिया और ब्राज़ील जो हैं वो 18-18 बिलियन डॉलर देंगे और 5 बिलियन डॉलर जो है वो साउथ अफ्रीका देगा। न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो हेडक्वार्टर है यानी जो मुख्यालय है वो शंघाई में है और इसका एक अफ्रीकी रीजनल सेंटर भी है जोहान्सबर्ग में, ये अफ्रीका में है। इसके अलावा 2016 में ये इसने न्यू डेवलपमेंट बैंक ने काम करना शुरू कर दिया था। बाकी देश भी इसमें हिस्सा तो ले सकते हैं, लेकिन BRICS देशों की जो शेयर है वो पचपन फीसदी से कम नहीं हो सकती, क्योंकि ये इन्हीं का बैंक है। और इसके अलावा 2017 में जब भारत और चीन के बीच में डोकलाम विवाद हुआ था, तब भी BRICS देशों की बैठक से पहले उसे सुलझा लिया गया था। इसी तरह से आपसी विवादों को सुलझाने के लिए भी BRICS एक बहुत ही बेहतरीन मंच है। और अमेरिका के जो लीडिंग यानी अमेरिका की पावर में बहुत सी इंस्टीट्यूशन है, जैसे आईएमएफ है, वर्ल्ड बैंक है, इनको टक्कर देने के लिए ही न्यू डेवलपमेंट बनाया गया है। और भी बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जो BRICS देशों में डिस्कस किए जाते हैं और हर साल घोषणा पत्र में जारी होते हैं। और अब 2021 का जो BRICS समिट है वो भारत की अध्यक्षता में होना है। Thank you.